इतनी सुन्दर वाली बारिश आ रही है ना इतनी सुन्दर वाली हवा चल रही है ना डेडिकेशन देखो पन देखी इतने बारिश में भी ढूमना नहीं रुक रहा हूर एंग इंच कम नहीं हो रहा है यहाँ आस पांच बजे से उठके बेट कर रहे है कम रुकेगी बारिश कम इसले हपते में चार किलो का हो गया मेरा चाल किसी और को बनाना मुझा एंगा रही है अन्दर से अजिन दो कि अधर थी हाई गारिश बारिश होने के बारिश होने के बाद बहाँ अच्छा मुअचा मुझा हो गया है एंच अवास मेरा पीछा मुझा हो गया है अमित और जिंजर मेरे पीछे वाग कर रहे हैं, मैं नहीं गर्ली में बस हुआ का मज़ा ले रही हूँ कि पता नहीं सदियो बाद लग रहा है कि ऐसा मौसम आया है क्या हुआ? तेजागी बार सेजागी वाँ किता अच्छा रहे हैं, वाँ बान उड़ रहे हैं इसे बुला लो, गिला हो जाएगा नहीं बेड़ भाड लाइज ले हैं अर जिंजर कह रहा है, बार जिखते हैं, पाद भीग जाता है उसके बाद बेड़ पे जाके बैठ जाता है, सार आप बैड़ गंदा कर दोते हैं हम आप क्या मज़े आ रहे हैं कि अपर भी बंड़ रखना पड़ेगा हम लोग फी बंड़े अद्रखलिया फ्रख लेन अद्रख यह अर्टरा को अद्रख वाली चाह ते लिमा मज़ित नहीं आप अद्राख वाली कुछ जला खराब हुग्या पपोड़े नहीं का अद्रख वाली इक हा लुदे नहीं यह यहार विए तोई भाजाता जो इसको मिलता है ना उखाता नहीं है काट पाट प्रट थेखतेता है चपले पहले परातंग होता था अब इसको यह लोंबडी चाहिए इसको पूरी खानिया कि मेरे से चीन के लिए नीचे से उठा के लाया तो बैट के से इसके नेल्स बहुत चुटता है यार बड़े नहीं हो अच्के पर मजबूत है बहुत लादा है चुप जापते हैं जिंजर को भी पूरे हमजा आ रहे है बारिश में इर अधर भागा के अगर पोदा खाया इदर हाँ यह तीनों लोग मज़े कर रहे हैं वाइल आ इम डाउन विद फीवर सुबह बोल रही थी ना कि मेरी हाँ दे दो मेरा गला खराव हो गया है तो आक्चिल मुझे फीवर होगा था तो तो दॉक्तर के पास दवाई बावाई लेक्या आई हूँ इसमें बारिश में नहीं बी सकती तो मैं इन लोगों को देख्के एंज्याए कर लेती हूँ और इसको पता नहीं क्या मस्ते चड़ गई यह बीच में एत अडरो के लेक्र कि एंज्याए गोगे घएट और खगोन भुषसरा हुजज कर अबना करेंस्दर vaccinated ऐारी लिछ दोय को मन भीकर पंद सकते में लिब subjects चु़ को में hospitals शो दोगे शोजय i say अदिसा पेंस 시ath word जढ लुब हो with इतना बड़ा बच्चा और बादल की आवाज उटी तरते ही घोजी कर जाते हैं क्या है थेंड भी लगते ही जाओ लो था जा हुआ था जा बड़े हे हैं étसनी । इतने जाओ जाल आए हुआ हुआ जाओ पाणी içi गोगई बाल भी गिले हुआ है क्या ऊओ एफ पैर गंदे होते हैं बेटा बारिश मेंए जय कह गाँ Iraqi जाओ पानी में जाओ फिर साफ होएगा जाओ पानी में तब साफ होएगा देख पापा के भी साफ हो जा रहे है पैर भी जमजे दी चुछे इसको यार जिंजर को किते मज़े आ रहे है बारिश में ना वाव लुए भी स्नो टंकी को देखो अभी यह बारिश वांब्रेला लेकर गूमेगा बारिश का हमसे में गला घराद और पकोड़ी नी बना तो क्या है हम लोग बनाएंगे चोकोलावा केक अज कप में और मैं पर्ली वर ट्राइ कर रहे हूं मुझे नी पता पर वो बिस्किट का केक इता अच्छा बनाता ना तो मैं उसी के साथ ट्राई कर रहे हैं इतना आसा बनान तो मैं फिर से बिस्किट पीस के दूद और यह डाल के और बस इसके अंदर चॉकलेट के पीसिस डालोंगी और इस अपने अबन में रख दोंगी और फिर देखते कैसा बर के निकलेगा तो इन कप्स मैं बनाँगी मैं छोटे-चोटे कप हैं बोन चाइना के है मुझ जल्दी से इसमें बटर लगा के अब यह सारा विस्किट का निकाल लिया इसमें अब इसमें मिलाइंगे हम धीरे-धीरे दूद और दूद मिलाने के बार बस एक इनो पूरा तरफित इनो डाल दियां और थोड़ा असा दूद अब इसको एक की डिरेक्शन में चलाने है और अब यह बैटर जब हमारा रेडी हो गया है अब हम इसको कप्स में डालेंगे हाफ आप तक फूल कर लेना है मतलब हाफ आप भरना है और अब हमें इसमें यह चौकरेट क्योब्स मैंने तो डेरी मिल्क ली है तो इसको मैं ऐसे तोड़के इसके बीच में रख देती हूं अब थोड़ा सा इसको कवर करने के लिए उपर से वह डाल देती हूं अब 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 अबन में अबन में इसको में करीब 12 मिनिट तक रखना है तो बारा मिनिट के लिए इसको बंद कर जाए और इसको धीमी गैस पर रखना है और तैनि 10 मिनिट्स हो चुके हैं तो एक बढ़ प्राय कर लेते हैं कि कैसा मतलब खोल के तो देख लेते हैं वह बहुत अच्छे से फूला है और मेरे शाब से बंग भी गया है चाकु से बढ़ प्राय कर लेंगे तो अब हम गयास बंद कर देंगे और इनको बाहर निकालने का बहु अब हम गया अब ही सवत का अब है और एक मेरा थोड़ा सा बच गया यह मैं बिना चॉकलेट के ऐसे रख रही हूं आग ऐसी तो पांच मिनिट में हो जाएगा इज बहुत अच्छे से बन गया है बहुत अच्छे से फूल गया है और इनको थोड़ी देर हल्का सा प्प ठं की तरह बन कर आप ही रहें यह नहीं पाइज मैंने फर्स्टाइम ट्राइब किया है और मुझे डर था कि यह पता नहीं बोन चाइना वाले इस वाली कढ़ाई वाले आवन में चल जाएंगे नहीं लेकिन हां यह चल सकते हैं तो टेस्टेड एंड ट्रायल मेरा मैंने अभी ध्यान दिया कि इस कप के पीछे तो लिखा हुआ है अलड़ी माइक्रोवेव से तो यह नहीं निकल रहे है कुछ ऐसे से निकल का यह तो टूट फूट के बटिया हम लोग ऐसे खा सकते हैं तो अभी रिव्यू करेंगे मम्मी और अमित दोनों का मैंने कप में स कोई कोई दोनों में सेम है बस एक कपने텐ल मुदव हुआ हुआ है चॉकलेट वह से निकलें पैखनेटी हotics तो दिखेगी ना चोकुलावा में प्लिवी आति है का निकलिगी इंग कले सबस्काइब वालत तो इस थोग हो सब्सक्राइब तो नहीं है कि अब कक थो bargaining इससे एक इंगा है तक नशक्राटम अजक्रा क्राइब उन्हों करते हैं टो कि देखर दो मैसे बना दूटीगा घ्रालाओ हए इंट किचारा सो के उठाए कि चोकोलावा केक मिलेगा अभी पर मैं कुछ और बना दू यार इंटरनेट पर बेज़ती होगी मेरी अब तुम मुझे सांत बना बेरो पर मसकी कुछ चोकलेट बनांगे तुका कर देख पना है कि कभी ने रहा है तो ठीक है मैं उसको कुछ और करने जारी हूं वह भी दिखाऊ चाहिए तो हम बनाएंगे इनके चोकलेट अब हम इसके बनाएंगे तक बनाना अब हम इसके बनाएंगे गोलगो लड़ू हम लड़ू चोकलेट वाले लड़ू बनाएंगे आज तो यह हमारे लड़ू बनके रड़ी हो गया है अब हमको यह मॉल्टन चोकलेट ले लिए जिसमें मैंने थोड़ा सा बहुती हलका एक चमच दूर मिलाया और हम इनको इसमें कोट करेंगे सबसे पहले छूटे वाला क अब लड़ू निकल जाए तो यह रख लेता है अब है तो यह चोकलेट सॉस तो यह चोकलेट स्पन के रड़ी हो गया है इनको हम पांच मिट के लिए फ्रीजर में रख देंगे आई होब दिस टाइम यह काम करें क्योंकि अभी तो मैंने काना को भी वेट करने पर लगा द कैश को तो यह थे हुए यह थे टी क्योंड देखे हैं कि अच्छ बात जाए था इनका निकल रख लिए और यह बहुत संदर हो गया तो मैं इसको आपक घाने के लिए यह देखने रहती हैं काना जो ठाके देखो। आपको अच्छा लग रहा है। आज ममा ने कुछ भी गंधी चीज नी डाली सके अंदर। वाज जो तक उच्छा लग गया। यह बहुत असानी से निकल भी गया तॉप से और चाओड़ा सा हमें गनाश लगाना इसके उपर। और इस डड़ी तू एट पाइ मैसान कितना अच्छा लेगा? कितना अच्छा? ओडबल डबल थाम्स आप थांक यू और फाइव मिनिट्स लेटर लेस् टेक दम तो जजज वाली भी देखना एक बार यह आप है कि अच्छे यह अच्छे? मुझा तो बहुत जाता अच्छा चोकलेट है मुझाता है मम्मी को चोकलेट कम पोसंद है यह वाली चोकलेट पहा के देखो तो बहुत अची चोकलेत है कैसी है कैसी है कानल हैue क्यों पेंहको यहाई लगे कैसे यह कर सकते होब है की कि चोकलेत काइश मैसे ज़र सकते हैं कि मैंने न इसमें थोड़ा सा दूद मिला दिया था सिर्फ आप मॉल्टन चोकलेट रखे तो वो अच्छे से जम जाएगा यह देखिए कितना अच्छा चॉकलेट बन गया यह चीज बच्चों को बहुत पसंद एगी डेफिनेटली तो आप ऐसे भी बना सकते हैं कोई भी केक बना के इसको क्राम करके उपर से चॉकलेट की कुल्टिंग करके बहुत अच्छा लगेगा अब मैं खुद भी ट्राय कर मैं देखूंगी कैसा बना है बत दानसेट पर टुड़े खराब होती रहती है चीज़े कोई बात मियाब हमेशा अपनी गल्तियों से ही सीखते हैं तसलिए हमेशा ट्राय करते रहना चाहिए जो आज मैंने देखा है कि ट्राय करते रहना चाहिए भले ही चोकलेट आने वाले हो खुद से बच्चों के लिए and that's it for today अगर लोगो कभी वीडियो अच्छी लगी तो please hit the like button please subscribe to my channel please comment on this video and please share this with your friends never give up please try continuously और आप perfect नहीं हो सकते तो at least आप बहुत अच्छे बन सकते हो thank you so much for watching see you soon झाले है